Hello friends, welcome to Senior to Junior Academy. So I welcome you all to the special series of Target Maths 100 out of 100. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जो कि वीडियो नंबर फाइव है इसमें मैं नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ पॉलिनोमियल। तो जिन्होंने मेरा पहला फोर वीडियोस नहीं देखा है आप प्लीज़ पहले उसको देखिए क्योंकि उसमें मैंने चैप्टर वन का सारे concept along with the previous year questions मैंने करवाया है। तो friends before starting this chapter पहले मैं आपको एक बार syllabus दिखा देता हूँ जो कि हर एक वीडियोज़ में मैं दिखा देता हूँ पहले आपको। syllabus फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हो कि पॉलिनोमियल जो चैप्टर है इसमें दो ही टॉपिक है, एक तो है जीरोज़ ऑफ अ पॉलिनोमियल और दूसरा है relationship between zeros and coefficient of a quadratic polynomial. और फ्रेंड्स आपको मैं नया वाला NCERT भी एक बार दिखा देता हूँ कि जैसे कि आपको पता है इस बार का बुक थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, syllabus बहुत सारा चीज़ रिड्यूस हुआ है। तो ये जो चैप्टर टू है पॉलिनोमियल फ्रेंड्स इसमें सिर्फ दो ही एक्सरसाइज है नया वाले NCERT में। एक तो ग्राफ वाला जो पहले 2.1 था सेम ही है, आप यहाँ पे देख सकते हो 2.1 जो है फ्रेंड्स वो सेम ही है। और दूसरा चीज़ है फ्रेंड्स आपका जो 2.2 है सिंपल, वहाँ भी पुराने वाले बुक में भी 2.2 ही था, बस इसके आगे आपका कुछ नहीं है। सो फ्रेंड्स आपका जो ये एक्सरसाइज है 2.2 आ गया और आपका यहाँ पे बस ख़त्म। एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो आपका क्यूबिक पॉलिनोमियल है फ्रेंड्स, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार मार्क देके not from the examination point of view. So आपका क्यूबिक पॉलिनोमियल syllabus में नहीं है तो आपको वो चीज़ यहाँ पे मैं नहीं सिखा सकता क्योंकि आउट ऑफ syllabus है। तो coming back to the slide, आपको मैं जस्ट अभी स्टार्ट कर रहा हूँ कि Polynomials होता क्या है। आपने नाइन्थ में पढ़ा है कि Polynomials होता क्या है। तो Polynomials फ्रेंड्स बेसिकली आप बोल सकते हो कि एक एक्सप्रेशन है, बस एक एक्सप्रेशन है किसका फॉर्म में, जैसे मैं लिख दूँ a plus let's say a one x plus a two x square plus a three x cube, ऐसे करके मैं लिख देता हूँ बहुत सारा टर्म्स, वो एक एक्सप्रेशन बन जाता है and this is known as polynomial. जहाँ पे जो x है उसका डिग्रीज है कुछ, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो डिग्री वन टू थ्री ऐसे करके बढ़ रहा है, तो उसको बोलते हैं हम लोग पॉलिनोमियल। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले लूँ, जैसे कि थ्री एक्स प्लस फाइव, ये एक पॉलिनोमियल है, इसका डिग्री कितना है फ्रेंड्स, वन है। तो ऐसे करके आपको पता चल गया पॉलिनोमियल क्या है। जस्ट मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लैरिटी देने, दे देना चाहता हूँ कि जो इसका जो डिग्री होता है फ्रेंड्स वो एक होल नंबर में होगा। जैसे कि अगर मैं ऐसे लिखूँ जैसे रूट एक्स प्लस थ्री, ये क्या पॉलिनोमियल है फ्रेंड्स? ये पॉलिनोमियल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका डिग्री जो है फ्रेंड्स एक्स का वो हाफ है और फ्रैक्शन में डिग्री नहीं हो सकता, आपको ये चीज़ ध्यान देना पड़ेगा। तो ये पॉलिनोमियल नहीं है। तो बेस्ड ऑन दिस क्लासिफिकेशन हम Polynomials को तीन टाइप में क्लासीफाई करते हैं फ्रेंड्स। जैसे कि एक बोलते हैं लीनियर, ये सब बेसिक चीज़ है फ्रेंड्स। लीनियर मतलब हो गया जिसका डिग्री वन हो। जैसे एग्जांपल अगर मैं लिखूँ थ्री एक्स माइनस फाइव, ये क्या हो गया, लीनियर पॉलिनोमियल हो गया। सिमिलरली मैं दूसरा अगर टाइप्स लिखूँ that is quadratic, तो क्वाड्रेटिक में क्या हो गया फ्रेंड्स, आप जैसे एक एक्सप्रेशन लिख लो कि जैसे लेट्स से three x square plus five x minus eight, तो ये एक हो गया आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, क्योंकि यहाँ पे डिग्री टू है। वैसे क्यूबिक पॉलिनोमियल भी होता है जो कि अपना syllabus में भी नहीं है फ़िलहाल। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल होता है जैसे कि मैं एक एक्सप्रेशन आपको लिखूं जैसे two x cube minus three x square plus eight x plus one, तो ये फ्रेंड्स क्या है, क्यूबिक पॉलिनोमियल, क्योंकि यहाँ पे जो डिग्री है हाईएस्ट हम लोग को देखना होता है और हाईएस्ट डिग्री जो है यहाँ पे थ्री है फ्रेंड्स। सो ये बेसिक सा एक क्लासिफिकेशन हो गया लीनियर पॉलिनोमियल क्वाड्रेटिक। हम लोग को जो यहाँ पे देखना है फ्रेंड्स क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल देखना है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ, क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है फ्रेंड्स वो हमेशा एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। तो उसका स्टैंडर्ड फॉर्म है friends a x square plus b x plus c equals to zero. ये जो फ्रेंड्स एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, दिस इज कॉल्ड, ये आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है a x square plus b x plus c, और इक्वेशन में जब लिखेंगे तो a x square plus b x plus c equals to zero. तो यहाँ पे अगर मैं जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे अगर मैं एग्जांपल ले लूँ two x square minus three x plus five, तो अगर मैं आपको एक चीज़ क्वेश्चन दूँ कि आ, इसका इस पॉलिनोमियल का वैल्यू आप बताओ कोई भी एक गिवन पॉइंट पे, जैसे मैं अगर ले लूँ लेट से दिस का, इसका मैंने एक नाम दे देता हूँ पी ऑफ एक्स दे देता हूँ पॉलिनोमियल का नाम। तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँ कि फाइंड पी ऑफ टू, तो आप क्या करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पे टू एक्स की जगह टू डाल दो बस, तो आपका हो जाएगा फाइनल आंसर हो जाएगा eight minus six plus five, तो आपका हो जाएगा यहाँ पे सेवन हो जाएगा आपका answer. So this is known as the value of polynomial at any given point. Next जो टर्म्स आ जाता है जो आपको काम आएगा होता है जीरोज़। तो जीरोज़ का मतलब हो गया फ्रेंड्स, आप जीरोज़ बोलो इसको, या आप इसको सोल्यूशन बोलो, या आप इसको रूट्स बोलो, आप कोई भी टर्म यूज़ कर सकते हो, बट जो जनरली यूज़ होता है जीरोज़ बोलते हैं, रूट्स भी बोलते हैं कभी कभी। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जैसे कि डिग्री कितना है इसका, क्वाड्रेटिक का डिग्री होता है टू, तो जनरली आपको यहाँ पे दो रूट्स आपको मिलेंगे। दो रूट्स मतलब कि दो सोल्यूशन आपको मिलेगा। आप जब सॉल्व करोगे एक पॉलिनोमियल को तो आपको क्या मिलेगा, आपको दो आंसर मिलेगा। जैसे मैं अगर आपसे बोलूं कि जैसे मैं एक पॉलिनोमियल लेता हूं फ्रेंड्स, जैसे कि आपसे पॉलिनोमियल लेता हूं मैं एक Six x square minus three minus seven x. मैंने ये पॉलिनोमियल ले लिया। तो मैं इसको जैसे सॉल्व करूँगा मिडल टर्म लगा के, सिक्स पहले इसको मैं अरेंज कर लेता हूँ। तो इसको मैं मिडल टर्म लगा के अगर सॉल्व करूँ तो फ्रेंड्स सिक्स एक्स स्क्वायर आपका हो जाएगा यहाँ पे minus nine x plus two x minus three. Middle term किया हूँ फ्रेंड्स, हो पाया आपको आता ही होगा मिडल टर्म। यहाँ से मैं अगर थ्री एक्स ले लूँ तो टू एक्स माइनस थ्री और यहाँ से मैं वन ले लूँ तो two x minus three. So आप देख सकते हो three x plus one into two x minus three plus two zero कर देता हूँ, इसको इक्वेट कर देता हूँ ज़ीरो से। तो फर्स्ट जो होगा three x plus one equals to zero और दूसरा आपका जो expression three x two x minus three equals to zero. तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आया माइनस वन बाई थ्री और एक एक्स का वैल्यू आया थ्री बाई टू। तो friend this is only known as your zeros. तो आपको पता होना चाहिए जीरोज़ मतलब इसका बेसिकली सॉल्यूशंस। तो आपका यही टॉपिक के ऊपर ही ये एक्सरसाइज और ये चैप्टर बेस्ड है। तो आपको मैं क्या करूँगा, नेक्स्ट जो टॉपिक कराऊँगा नेक्स्ट जो क्लास में, उसमें बेसिकली मैं क्वेश्चंस लेके आऊँगा। अभी तो इस वीडियोज़ में जस्ट मैं अभी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको समझाया। नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं टाइप ऑफ क्वेश्चन, इससे एमसीक्यू क्वेश्चंस आएगा। जैसे मैंने ये रखा हुआ है क्वेश्चंस, मैं इसको नेक्स्ट क्लास में कराता हूँ फ्रेंड्स। तो friends I thank you all for watching. छोटा सा मैंने जस्ट इंट्रोडक्शन का टॉपिक बनाया, तो आई होप आपको ये सीरीज़ अच्छा लग रहा है। योर फीडबैक इज़ वेलकम. जो भी आपको कोई भी फीडबैक देना हो प्लीज़ आप मुझे S two J academy at rate Gmail dot com पर मेल कीजिए। तो friends I thank you all for watching. Share knowledge, share success. जय हिंद।